तो हेलो गाइस, एक बार फिर से मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल JUPITER CLASSES में। तो गाइस, हम अपने अबकी_बार JKPCONSTABLE_PAR की सीरीज में पहुंच चुके हैं अपने डे नंबर 17 पे। गाइस, आज तक आपका बहुत प्यार मिला, 16 दिन ऐसे बीत गए, कुछ पता ही नहीं चला। तो आज हमारा टॉपिक रहने वाला है guys national insignias of India, यानी कि जो national flower, national animal, national bird, उनके साइंटिफिक नेम, ठीक है, नेशनल जो हमारा फ्लैग है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो डिस्कस करने से पहले हम आज की कोटेशन देख लेते हैं। आज की कोटेशन हमारी क्या है गाइस, देखिए गाइस, ये है हमारी आज की कोटेशन, यानी कि spending today complaining about yesterday won't make tomorrow any better. देखो हम क्या करते हैं, हमने अगर कोई काम कर लिया, हमने पास्ट में कोई काम कर लिया, तो हम आने वाले टाइम उसमें उसके बारे में पछताते रहते हैं कि हम कहते हैं कि यार मैंने वो सब क्यों किया, मुझे वो सब नहीं करना चाहिए था, अब मैं क्या करूंगा, मेरा सब कुछ लुट गया है वगैरह वगैरह बला बला हम कहते रहते हैं। ठीक है, हमें क्या करना है, अगर हमें अपने टुमारो को यानी अपने फ्यूचर को बेटर बनाना है तो हमें अपने पास्ट के बारे में कंप्लेन करना बंद कर देना चाहिए। ठीक है, उसके बारे में हमें बकवास बिल्कुल भी नहीं करना है कि हमारे पास्ट में ये सब हुआ, ये सब होता था, फिर हमें ऐसा हुआ, फिर हम फेल हुए, फिर हमारा फेलियर हुआ। ठीक है, ये सब चीजें आपको बिल्कुल आपके दिमाग से बिल्कुल बाहर निकाल देनी है। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको सिर्फ अपने फ्यूचर के बारे में सोचना है कि बस अब अब मेरा एक ही काम है। देखो आप उन गलतियों से ना सीख सकते हो जो आपने पास्ट में करी है, ठीक है, कि आप उनको आगे उन गलतियों को दोबारा ना दोहराएं। ठीक है, अगर आपको अपने फ्यूचर को बेटर बनाना है तो आपको अपने पास्ट के बारे में सोचना बंद करना होगा। ठीक है गाइस, तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। देखो गाइस, पहला है हमारा इंडियन फ्लैग। ठीक है, इंडियन फ्लैग यानी कि हमारा झंडा। ठीक है, इंडियन फ्लैग को डिजाइन किया गया था सिंबल ऑफ फ्रीडम। ठीक है, यानी कि हमारी आजादी का प्रतीक इसको इसको डिजाइन किया गया था। उस वक्त के जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है, वो इसको सिर्फ फ्रीडम, हमारे लिए फ्रीडम ही नहीं मानते थे, ठीक है, बल्कि क्या मानते थे, सबके लिए आजादी का एक प्रतीक मानते थे। सिर्फ इसको फ्लैग ही नहीं मानते थे अपने लिए, बल्कि पूरी देश की आजादी के लिए क्या मानते थे, इसको एक आजादी का प्रतीक मानते थे। तो इंडियन फ्लैग जो है ये हॉरिजॉन्टल है। देखो हॉरिजॉन्टल क्या होता है गाइस, इस तरह इसको कहते हैं कि हॉरिजॉन्टल है। ठीक है, an equal proportion of deep saffron at the top symbol. ठीक है, इसके सबसे ऊपर कौन सा है, सैफरन कलर है। मैं अभी आपको देखो यहाँ पे ये दिखाता हूँ फ्लैग। देखो गाइस, ये आपके सामने फ्लैग है, ये सैफरन है, ये व्हाइट है, ये ग्रीन है। क्या है गाइस, ये सैफरन सबसे टॉप पे है, सेंटर में व्हाइट है, नीचे ग्रीन है। ठीक है, तो आओ देखते हैं कि सैफरन हमें क्या बताता है। तो गाइस जो सैफरन कलर है उससे हमें क्या सीख मिलती है, ये एक सिंबल है, ये एक प्रतीक है किसका, स्ट्रेंथ का, कि हम हम में स्ट्रेंथ है, हम में करेज है। ठीक है, सेक्रीफाइस कर सकते हैं अपने देश के लिए, spirit of renunciation of the country. तो व्हाइट जो मिडल में है वो क्या दर्शाता है, वो पीस, प्योरिटी, ट्रुथ। ठीक है, हमारा जो सच्चाई है, पीस है, ठीक है, वो कौन, वो कौन सा कलर सिंबलाइज करता है, वो करता है व्हाइट, ठीक है। और उसमें इसके बीच में एक धर्म चक्र भी है, आगे धर्म चक्र के बारे में देखेंगे धर्म चक्र क्या है। और एक वो धर्म चक्र है उसको डार्क ग्रीन कलर में क्या किया गया है, उसका कलर है। And the bottom symbol of fertility, faith, growth and auspiciousness of the land. और जो नीचे बॉटम जो है डार्क ग्रीन कलर जो सबसे नीचे है, ठीक है, वो क्या दर्शाता है, वो दर्शाता है कि फर्टिलिटी, हमारा देश आगे बढ़ता रहे, ठीक है, यहाँ पे क्या हो, ग्रोथ होती रहो, हमारे, हमारा जो लैंड है, हमारी जो धरती है, हमारी पाक धरती हिंदुस्तान की क्या होती रहे, आगे ग्रोथ होती रहे गाइस, ठीक है। तो गाइस जो हमारा ये फ्लैग जो है, हमारा जो तिरंगा, इसे तिरंगा कहते हैं, इसकी जो विड्थ है गाइस ये क्या है, टू इज टू थ्री है। क्या है guys, two is to three है हमारे फ्लैग की जो विड्थ। अगर पूछा जाए जो इसकी लेंथ की विड्थ क्या है, रेशियो क्या है इसका, टू इज टू थ्री है गाइस, टू इज टू थ्री है, ठीक है। तो अब इसके सेंटर में जो मैंने कहा था कि जो व्हाइट बैंड है उसको कहते हैं, व्हाइट बैंड के बीच में जो एक व्हील बना हुआ है, चक्र बना हुआ है नेवी ब्लू कलर का, उसको हम कहते हैं धर्म चक्र, यानी कि अशोका चक्र है, ठीक है। इसने रिप्लेस किया था जो गांधीयन का स्पिनिंग व्हील था, जब हिस्टोरिकली क्या किया गया था वहां पे, हिस्टोरिकली क्या था वहां पे, डेप्थ में क्या था, सेंटर में क्या था, वहां पे स्पिनिंग व्हील था, लेकिन उसको अशोका चक्र से रप-, क्या किया गया था, रिप्लेस कर दिया था। And separate the national flag from that of the Indian National Congress. तो उस वक्त इंडियन नेशनल, देखो जो इंडिया का जो नेशनल फ्लैग है ये पहले किसका फ्लैग हुआ करता था, ये पहले जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी उसका फ्लैग हुआ करता था, लेकिन उसके बाद क्या किया गया, तो जब वहां से उस चीज को हटा दिया गया, जो गांधी जी का वो चरखा था उसको वहां से हटाने के बाद वहां पे धर्म चक्र जब लगाया गया, उस वक्त क्या किया गया, सेपरेट कर दिया गया हमारे नेशनल फ्लैग को इंडियन नेशनल कांग्रेस के फ्लैग से, ठीक है। इसकी जो डायामीटर जो है अप्रोक्सीमेटली जो विड्थ जो है इसके व्हाइट बैंड की, इसमें 24 स्पोक्स हैं। कितने हैं गाइस, जो इसके बीच में सेंटर में जो वो क्या है स्पोक्स जो है उस धर्म चक्र में कितने हैं, 24 हैं। कितने, 24 स्पोक्स हैं, ठीक है। ये धर्म चक्र क्या डिपिक्ट करता है, व्हील ऑफ द लॉ, ठीक है, कानून का एक चरखा, ठीक है। In the Sarnath lion capital made by the third century BC Mauryan emperor जो अशोका थे उनके उसमें क्या बनाया गया था, ठीक है। चक्र जो है ये इंटेंड करता है, क्या करता है, ये हमें ये शो करता है कि life in the moment and death in a stagnation, ठीक है। ये कहता है कि हमारी जिंदगी क्या है, चलती ही जा रही है, चलती ही जा रही है, और ये कब रुकेगी, जब हमारी डेथ होगी, ठीक है। तो अगला है guys national anthem of India. National anthem of India के बारे में सब जानते हैं कि देखो जब भी हमारी मॉर्निंग असेंबली होती है ना, उस वक्त क्या होता है कि जो हमारा नेशनल एंथम जो है उसको, उसको वहां पे गाया जाता है, जना गण मन अधिनायक जय हे, ठीक है। ये क्या है, ये हमारा नेशनल एंथम है, ये बंगाली में लिखा गया था। इसके जो पहले फाइव स्टेंजाज हैं, ठीक है, ऑफ एन और कंपोज बाय ये किसने कंपोज किए हैं? ये कंपोज किए हैं रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। और जो सॉन्ग जना गण मना जो है ये सबसे पहले कब गाया गया था? इसको गाया गया था जब इंडियन नेशनल कांग्रेस का कलकत्ता सेशन था, ठीक है। सबसे पहले कब गाया गया था? ये आपको डेट पूछी जा सकती है आपके एग्जाम में कि जना गण मना जो हमारा नेशनल एंथम इसको सबसे पहले कब गाया गया था? जब कलकत्ता सेशन था दिसंबर 27 1911 में। देखो जो कांग्रेस के जितने भी सेशन थे ना वो दिसंबर में ही होते थे। कब होते थे गाइस? दिसंबर में ही होते थे। तो जनवरी 24 1915 को क्या हुआ, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसने नेशनल एंथम ऑफ इंडिया को क्या किया, इसको अपना सॉन्ग जो नेशनल एंथम है उसको इसको अडॉप्ट कर दिया, ठीक है गाइस। तो जो कंप्लीट सॉन्ग जो है इसमें सिर्फ कितने स्टैंजाज हैं? फाइव स्टैंजाज हैं। जो पहला स्टैंजा जो है जो हम गाते हैं जना गण मना, यानी कि जो 52 सेकेंड का जो है वो स्टैंजा हम गाते हैं, ठीक है। तो अगला है गाइज हमारे पास इंडियन नेशनल एम्बलम, ठीक है। जो इंडिया का नेशनल एम्बलम है गाइज वो क्या है, ये बिल्कुल एक रेप्लिका है किसका, जो लाइन जो है सारनाथ का नियर वाराणसी में, उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश में एक वाराणसी जगह है, ठीक है। वहां पे एक लाइन ऑफ सारनाथ है, बिल्कुल उसी की तरह ये रेप्लिका है। रेप्लिका क्या होता है, उसी की तरह एक कॉपी बनी, उसी की तरह सेम है, ठीक है। तो लाइन कैपिटल जो है इसको खड़ा किया, was erected in the third century BC by emperor Ashoka. इसको इरेक्ट किया गया था थर्ड सेंचुरी में जब एम्परर अशोका थे, to mark the spot where Buddha first proclaimed his gospel of peace and emancipation to the four quarters of the universe, ठीक है। इसमें क्या है, यहाँ पे बताया गया था कि जो मौर्यन एम्पायर थे, अशोका जो थे, उन्होंने वाराणसी में सारनाथ का जो ये लाइन है वहां पे खड़ा कर दिया था थर्ड सेंचुरी बीसी में। ये किया था उन्होंने, इसलिए किया था क्योंकि जो वो जो थे बुद्धा के बहुत बड़े फॉलोवर थे। कौन थे गाइस? अशोका जो है वो बुद्धा के बहुत बड़े फॉलोवर थे, तो इसलिए उन्होंने वहां पे उनकी याद में, उनकी मतलब कि लोगों की, उन्होंने क्या किया था वहां पे, जो बुद्धा जो थे उन्होंने वहां पे लोगों को क्या किया था, लोगों को शांति के संदेश दिए थे, ठीक है। तो नेशनल एम्बलम जो है ये सिंबॉलिक है, ठीक है, सिंबॉलिक है हमारे कंटेम्प्रेरी इंडिया का, और अफर्म करता है जो एंशिएंट कमिटमेंट है वर्ल्ड पीस और गुडविल के लिए, ठीक है गाइज। देखो गाइज ये पिक्चर है आपके सामने, जो हमारा नेशनल एम्बलम है उसकी पिक्चर देखो आपके सामने ही दिख रही है। ये ये चार चीते आपको, ये चार शेर यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, पीछे भी एक शेर है वो दिखता नहीं है, वो हिडन है, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, अभी इसके बारे में आपको बताऊंगा आप, आपको मैं नीचे सत्यमेव जयते लिखा है, इसका क्या मीनिंग होता है ये भी अगली स्लाइड में आपको बताता हूँ। ये देखिए गाइस, जो आपने पीछे पिक्चर देखी तो जो लाइंस जो हैं, ठीक है, फोर लाइन जो है, एक लाइन जो है हमें दिखता नहीं है, वो हिडन है, ठीक है। क्या हमें सिंबलाइज करता है? सिंबलाइज करता है पावर को, यानी कि जो शेर होता है उसकी बहुत ज्यादा पावर होती है, ठीक है, करेज होती है और कॉन्फिडेंस होती है, ठीक है। और रेस्ट आने ये किस पे खड़ा है? एक सर्कुलर एबेकस पे ये खड़ा है, ठीक है। और ये एबेकस जो है इसको गिर्ड किया गया है चार स्मॉल एनिमल, छोटे छोटे एनिमल से, ठीक है। गार्डियन है फोर डायरेक्शन के, ठीक है, चारों डायरेक्शन के वो गार्डियन है, ठीक है। नॉर्थ में कौन है गाइस? नॉर्थ में लाइन है, याद रख सकते हैं इसको आप, याद रखना ही पड़ेगा। नॉर्थ में लाइन है, एलिफेंट जो है वो ईस्ट में है, हॉर्स जो है वो साउथ में है और बुल जो है वो वेस्ट में है। ठीक है गाइस, देखो इसको आप कैसे याद रख सकते हैं, नॉर्थ, ठीक है, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। ठीक है, ईस्ट में कौन है गाइस? ईस्ट में ई से एलिफेंट, नॉर्थ में कौन है गाइस? नॉर्थ में है लायन, साउथ में कौन है हॉर्स और वेस्ट में कौन है गाइस? बुल। ठीक है, ये आपको याद रखने ही पड़ेंगे, आपके एग्जाम में क्वेश्चन घुमा के भी पूछा जा सकता है गाइस। ठीक है, अब जो एबेकस जो है वहां पे क्या है गाइस, जो एबेकस जो है, जो lotus rest on a lotus of full bloom exemplify करता है जो हमारा फाउंटेन हेड लाइफ का और क्रिएटिव इंस्पिरेशन है। जो मोटो है सत्यमेव जयते, जो इसके नीचे लिखा गया है, इंस्क्राइब किया गया है, तो वो देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा है। इसका मीनिंग होता है कि ट्रूथ अलोन ट्रिम्स, यानी कि सच्चाई की हमेशा ही जीत होती है। ठीक है, अगर कभी पूछा जाए कि सत्यमेव जयते का मीनिंग क्या होता है, उसका मीनिंग ये होता है कि ट्रूथ अलोन ट्रिम्स, यानी कि हमेशा सच्चाई की जीत होती है। ठीक है, ऐसे भी आप सबको क्या करना चाहिए, हमेशा सच बोलना चाहिए, चाहे कितनी भी क्रिटिकल सिचुएशन क्या ना हो, you have to speak truth. ठीक है, अब अगला है national song of India. National, हमारा इंडिया का नेशनल सॉन्ग कौन सा है, इसको किसने कंपोज किया है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। ठीक है, ये सॉन्ग अपीयर किसमें हुआ था? बंगाली नॉवल आनंद मठ। ठीक है, आनंद मठ एक बंगाल, बंगाली नावल, बंगाली उसमें भाषा में लिखी गई एक नावल है, उसमें इसको सबसे पहले इस सॉन्ग को अपीयर किया गया था, देखा गया था। ठीक है, इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन जो है वन, यानी कि जो, जो हमारा नेशनल सॉन्ग है वो वंदे मातरम है। क्या है गाइस? वंदे मातरम है। तो इसको इंग्लिश ट्रांसलेट किसने किया था? इसको इंग्लिश ट्रांसलेट किया था अरबिंदो ने। ठीक है, और is considered to be official and best, इसको ऑफिशियल और बेस्ट माना जाता है। जो पहला स्टेंजा है इसका, इस सॉन्ग का has been given the status of our national song, इसके पहले स्टेंजे को हमारे नेशनल सॉन्ग का स्टेटस दिया हुआ है, यानी क्या है? वंदे मातरम। ठीक है गाइस, फिर अगली है हमारा इंडियाज नेशनल स्पोर्ट। इंडिया का नेशनल स्पोर्ट कौन सा है? ठीक है, नेशनल खेल कौन सा है? हॉकी कौन सा है गाइस? हॉकी है। Hockey is the national game of India. India की नेशनल गेम कौन सी है? हॉकी है। ठीक है, unmatched excellence and incomparable virtuosity brought India a string of Olympic gold medal, यानी कि इंडिया को बहुत सारे इसमें ओलंपिक गोल्ड मेडल्स मिले हैं। ठीक है, जो ब्रिलियंट इंडियंस जो हैं इन्होंने एक टच लिया है black magic to play and ball juggling. ठीक है, feats the Indian were sheer delight, यानी कि मतलब कि इस जो स्पोर्ट है हमारा नेशनल स्पोर्ट है, इससे इंडिया ने बहुत सारे मेडल्स जीते हैं ओलंपिक्स में। ठीक है गाइज, तो अब है गाइज हमारा इंडियाज नेशनल बर्ड। ठीक है, मेल स्पीशीज जो होती है प्री क्रिस्टेटस, क्या है गाइज? ये स्पीशीज है एक प्री क्रिस्टेटस, ये इंडिया का नेटिव है, with striking plumage and upper tall converts mark the iridescent. ठीक है, iridescent olex able to expand to tail erect like a fan. इसका जो पीछे जो मतलब पूंछ जो होती है वो एक फैन की तरह दिखती है। ठीक है, ये क्या होती है, ओस्टेंटेशियस इसका डिस्प्ले होता है। पीकॉक जो है आर रिलेटेड टू फीजेंट से रिलेटेड होता है। तो ये कहाँ होता है, जंगलों में, हमारे इंडिया के जंगलों में पाया जाता है और इसको, और इसको क्या होता है, गाँव में इसको पाला भी जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, they were once bred for food but now hunting of peacocks is banned in India, ठीक है। इसको पहले खाने के लिए क्या किया जाता था, इसको पहले लोग शिकार करते थे, इसको खाते थे, ठीक है। लेकिन अब जो है इसका शिकार करना इंडिया में बैन हो चुका है, ठीक है। जो पीहन होती है उसकी कोई प्लूमेज नहीं होती है। ये बर्ड जो होते हैं do not sound as beautiful as they look, यानी कि जितनी जो इनकी आवाज होती है वो उतनी अच्छी नहीं होती है जितना कि ये दिखते हैं, ठीक है। They have a harsh call, उनकी एक अच्छी आवाज नहीं होती है गाइस, ठीक है। ये देखो आप यहाँ पे इसकी पिक भी देख सकते हो जो हमारा नेशनल बर्ड है इंडिया का, ठीक है। ये देखो ये किस तरह पीछे से आपको दिख रहा है, इसकी जो बैक साइड से आपको ये पंख दिख रहे हैं, it look like a fan, ये ठीक है, ये फैन की तरह दिखता है जो हमें बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। फिर है गाइज हमारे पास अगला इंडियाज नेशनल एनिमल। क्या है गाइज, इंडियाज नेशनल एनिमल। तो लार्ज एशियाटिक जो कार्निवोरस फिलाइन जो है, ठीक है, पेंथेरा टिग्रिस, क्या नाम है गाइज, पेंथेरा टिग्रिस, ठीक है। मैनलेस है टॉनी, इसका कलर येलो कलर होता है, ठीक है। कलर क्या होता है इसका, येलो कलर होता है और बीच में ब्लैक ब्लैक कलर के स्ट्राइप लगी होती है, ठीक है। व्हाइट बेली होती है, ठीक है। और इसकी जो पावर होती है वो तो बहुत ही मैग्निफिसेंट होती है, ठीक है। और बहुत ऐसी बहुत मतलब क्या है, बहुत कम टाइगर्स रह चुकी है हमारे वर्ल्ड में, ठीक है। एक डिकेड पहले, डिकेड क्या होता है देखो आपको बता दूँ मैं, टेन इयर्स का क्या होता है गाइस, टेन इयर्स का हमारे पास एक डिकेड बनता है, ठीक है। टेन इयर्स का हमारे पास क्या बनता है, एक डिकेड बनता है, ठीक है। तो एक डिकेड पहले क्या था, जो टाइगर पॉपुलेशन जो थी इंडिया में, ठीक है, तब से क्या होती है, डिविंडल होती जा रही है, ठीक है, सुकड़ती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है। अब कुछ सौ, मतलब अब कुछ ही सौ मतलब ये बचे हुए हैं यहाँ पे। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसका एक प्रोजेक्ट टाइगर जो है ये क्या किया था, लॉन्च किया है। इसके प्रोडक्ट मतलब प्रोजेक्ट में क्या किया है, उन्होंने एक बहुत ज्यादा कोशिश करी है कि जिससे कि टाइगर की पॉपुलेशन को यहाँ पे प्रिजर्व किया जाए, उन्हें ड्विंडल होने ना, ना दिया जाए, उनके, उनको रिड्यूस होता होने ना दिया जाए, ठीक है। तो today thanks to project tiger, आज देखा जाए तो जो प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, उससे जो है पॉपुलेशन जो है टाइगर्स की वो टू सम एक्सटेंट क्या हुई है, इंक्रीज हुई है गाइस, ठीक है। यहाँ पे मैंने आप टाइगर की पिक इसलिए नहीं दिखाई है क्योंकि उसको सब जानते हैं, ठीक है, जानते हैं यानी कि आपके घर में तो नहीं आया है बट आपने उसको कहीं ना कहीं देखा होगा गाइस, ठीक है। तो इंडियाज नेशनल ट्री, अब है हमारा इंडिया का नेशनल ट्री कौन सा है गाइस, ठीक है। इंडिया इंडियन फिग ट्री फिकस बेंगालेंसिस, ठीक है, ये क्या है इसका, ये नाम है, ठीक है, फिकस बेंगालेंसिस, ठीक है, फिकस बेंगालेंसिस, जिसकी ब्रांच जो होती है वो क्या होती है, वो खुद से जमीन में गड़ी होती है, like new tree over a large area. ऐसा दिखता है कि मतलब कि यहीं से उसकी, उसका क्या है, ट्री लगा हुआ है। अभी मैं आपको देखो ये इसकी पिक दिखाता हूं, ये देखिए गाइस, ये बनियान ट्री की क्या है, ये पिक है आपके सामने। देखो जो इसकी ब्रांच जो होती है ना, ऐसा लगता है कि यहीं से मतलब कि पूरा ट्री जो है खड़ा लगा हुआ है, ठीक है। ये देखिए, ये है हमारी बनियान की पिक, बनियान यानी बनियान ट्री, ठीक है, जो हमारा क्या है, नेशनल ट्री है, ठीक है। इसे क्या बोला जाता है, फिकस बेंगालेंसिस, ठीक है। आपको ऑप्शन में ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। जो मैंने आपको बताया वही यहाँ पे लिखा हुआ है। इसका जो कैरेक्टरिस्टिक है और इसकी जो लॉन्गेविटी जो है, ये ट्री जो होता है इसको इमॉर्टल बोला जाता है और integral part of the myth and legends of India. आज भी जो बनियान ट्री है हमारे जो गांव होते हैं वहां के लिए एक फोकल पॉइंट माना जाता है। जहां भी आजकल जिस भी क्या बोलते हैं गांव में ये पेड़ होता है, वहां भी आजकल जो मीटिंग्स होती हैं, काउंसिल की मीटिंग जो होती है, वो भी इस पेड़ की छाया के नीचे मानी क्या, क्या बोलते हैं की जाती है, ठीक है। और इस पेड़ की पूजा भी करी जाती है, ठीक है। इसको शास्त्रों के हिसाब से भी एक अहम पेड़ माना जाता है। तो गाइज अब है हमारे पास इंडिया का नेशनल फ्रूट। इंडिया का नेशनल फ्रूट कौन सा है? फ्लशी फ्रूट। क्या है गाइज? ये एक फ्लशी फ्रूट है। एक जैसे हम मांस खाते हैं ना, उसकी तरह एक फ्रूट है, वो कौन सा है गाइज? वो है मैंगो। क्या कौन सा है गाइज? मैंगो है, ठीक है। अगर पक जाए तो इसे हम खाते हैं, कच्चा हो तो इससे का हम अचार डालते हैं, ठीक है। आम का अचार आपने बहुत ज्यादा सुना होगा और बहुत ज्यादा खाया भी होगा, ठीक है। और इसको साइंटिफिक नेम क्या है इसका? इसका साइंटिफिक है मैग्नीफेरा इंडिका। क्या नाम है गाइस इसका? मैग्नीफेरा इंडिका, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पेड़ है जिसको कल्टीवेल, कल्टीवेटेड किया जाता है, मतलब ट्रॉपिकल वर्ल्ड में, ठीक है। ये जूसी फ्रूट है, ठीक है। इसमें विटामिन ए, सी और डी पाए जाते हैं गाइस। कौन से? जो मैग्नीफेरा इंडिका है, यानी कि जो मैंगो का फ्रूट है, इसमें विटामिन ए, सी और डी पाए जाते हैं, ठीक है। हमारे इंडिया में क्या है, मतलब कि सौ से ज्यादा वैरायटीज की मैंगो की वैरायटीज क्या है पाई जाती हैं और अलग-अलग साइज के होते हैं, शेप्स के होते हैं, कलर के होते हैं, ठीक है। देखो एक शेप के मैंगो में आपका, ये देखिए एक शेप का मैंने आपको यहाँ पे मैंगो दिखाया, देखो कितना अच्छा लगता है, ऐसा मन करता है इसे अभी यहाँ से खा लें, ठीक है। अभी नहीं खाना, बाद में खाना इसको। तो गाइस क्या है कि इसकी सौ से ज्यादा वैरायटीज यहाँ पे पाई जाती हैं, ठीक है। इसको जो मैंगो है ये इंडिया में बहुत पहले से कल्टीवेट किया जाता है एंशिएंट टाइम से, ठीक है। और जो पोइट जो थे कालिदास जो थे, उन्होंने भी इसकी प्रेज में इसकी खुशामद में बहुत सारे कुछ उन्होंने कविताएँ गाई हैं, ठीक है। और अलेक्जेंडर ने इसके जब इसका टेस्ट किया उसको भी बहुत अच्छा लगा, और जो चाइनीज पिलग्रिम जो यहाँ पे आए थे ह्यूनसांग, उनको भी अच्छा लगा, ठीक है। तो अकबर ने मतलब कि एक लाख मैंगो ट्रीज लगाए थे, ठीक है, उनको भी बहुत अच्छे लगे थे ये trees. Darbhanga known as the Lakhi Bagh, ठीक है, लखी बाग में जिसको लखी बाग कहा जाता है, दरभंगा में काले सॉरी अकबर ने एक लाख पेड़ लगाए थे, ठीक है। तो अब तो आपको जो हमारा नेशनल ये सॉरी फ्रूट है उसकी इंपॉर्टेंस आपको पता लग चुकी होगी। तो अब यहाँ से जाके घर वालों को बोल देना कि हमें पैसे दो, हमने क्या बोलते हैं मैंगो खाना है, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। अकबर ने क्या बोलते हैं इतने पेड़ लगाए, कालिदास ने इसके गुण गाए, ठीक है। चलो वो सब बातें बाद में होंगी। अब अगला देखते हैं कि इंडियाज नेशनल फ्लावर कौन सा है। इंडिया का जो फूल है, नेशनल फूल है, राष्ट्रीय फूल है, वो कौन सा है? लोटस है। कौन सा है गाइस? लोटस और water lily is an aquatic plant of Nymphaea with broad floating leaves. इसकी जो लीव्स जो होती हैं वो तैरती हुई हमें नजर आती हैं, होती भी हैं तैरती हुई, ठीक है। और ब्राइट फ्लैग्रेंट फ्लावर्स है, चमकता हुआ एक क्या है, फ्लावर है, that grow only in the shallow water, जो सिर्फ शैलो वाटर में ही क्या होता है, ग्रो करता है। इसका जो पत्ते जो होते हैं और फ्लावर जो होते हैं ये फ्लोट करते हैं like a have a long stem with content air species, ठीक है। उनमें क्या होती है, जैसे कि वो हवा में उड़ रहे हैं, ऐसे हमें वहां पे नजर आते हैं, ठीक है। बस आपको क्या याद रखना है कि इंडिया में क्या होता है, सैक्रेड जो लोटस होता है ये लेजेंडरी माना जाता है and means folk for religious mythologies woven around it. अब देखो यहाँ पे क्या होता है कि जो ये गुलाब का सॉरी जो ये हमारा लोटस का जो फूल होता है इसको मंदिरों में भी चढ़ाया जाता है, ठीक है। आपने कुछ जो हमारे अगर हिंदू रिलीजियस में देखें तो वहाँ पे कुछ गॉड्स जो हैं वो भी क्या होते हैं, वो भी फूल पे क्या करते हैं, फूल पे बैठे होते हैं, ठीक है, लोटस के फूल पे बैठे होते हैं। तो इसकी भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है और ये हमारा इंडिया का नेशनल फ्लावर भी है। देखिए यहाँ पे आप इसकी पिक देख रहे होंगे, कितना खूबसूरत लगता है ये पानी में जब ये तैरता हुआ हमें दिखता है, कितना मतलब प्यारा लगता है ये, ठीक है। तो ये क्या है, हमारा नेशनल फ्लावर है। तो गाइज ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप कि आपको यहाँ से कुछ चीज़ें सीखने को ज़रूर मिली होंगी, ठीक है। अगर सीखने को कुछ चीज़ें मिली हैं तो गाइज हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपना फीडबैक दें, सब्सक्राइब करें चैनल को और चैनल को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी इस चीज़ के बारे में जान सकें। तो गाइज इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे आ जाइए, वहां पे जुड़ जाइए, चैनल, चैनल को ज्वाइन कर दीजिए, जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। हमारा फेसबुक का सॉरी ये ग्रुप है, वहां उसका लिंक भी मैंने दे रखा है, वहां पे क्वेश्चन वगैरह आपको पूछे जाते हैं। और ये आपके सामने एक वेबसाइट है, इसको आप विजिट कर सकते हैं अगर आप कोई क्विज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो गाइज, ठीक है। तो गाइज ये थी हमारी आज की वीडियो, इसको यहीं पे समाप्त करते हैं। God bless you all, thank you.